Welcome to this next lecture. Last class में हम लोगों ने बेसिकली पढ़ा था इलेक्ट्रिक पोटेंशियल होता क्या है, उसकी डेफिनेशन हमने पढ़ ली थी और हमने समझा था कि आ, किस तरह से हम पोटेंशियल किसी एक पॉइंट पे डिफाइन करते हैं। हालाँकि हम ये जानते हैं कि किसी पॉइंट का पोटेंशियल मीन्स इन्फिनिटी और उस पॉइंट के बीच का डिफरेंस होता है। तो इन्फिनिटी वाले पोटेंशियल को हम ज़ीरो मान रहे थे और इस तरह से हमने उस पॉइंट का पोटेंशियल डिफाइन करा हुआ था। याद है ना आपको? ठीक है, सिंपल सी बात थी। आज की क्लास में हम उसी कॉन्सेप्ट पे कुछ ज़बरदस्त बेस्ट क्वेश्चंस लेने वाले हैं। चलें देखिए, हमें कह रहा है क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर वन समझ लो। कह रहा है कि वन माइक्रोकूलम चार्ज जिसे हम ए से बी शिफ्ट कर रहे हैं और ये देखा गया है कि एक्सटर्नल फोर्स जो वर्क कर रहा है that is forty, external force का वर्क फोर्टी है। तो आपको बताना है कि in doing against the electrostatic force, आपको बताना है इन दोनों पॉइंट्स के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस क्या है। ओके, जैसे समझो ये मान लो पॉइंट ए है और ये मान लीजिए पॉइंट बी है और हम लेके गए हैं चार्ज को ए से बी, है ना। वन माइक्रोकूलम का चार्ज हम लेके गए हैं। ए पर पोटेंशियल मान लो वी ए है, बी पे पोटेंशियल मान लीजिए वी बी है। ठीक, ऐसा करने में हमने जो वर्क लगाया है वो है फोर्टी माइक्रोजूल, वर्क हुआ है forty microjoule. So what is the work done from A to B? That is given to us forty into ten to the power minus six joule. Great. And मुझे बता एक चीज़, मुझे बता what is the potential difference between B and A? Potential difference between B and A means work done from A to B divided by charge. ठीक है, मैं यहाँ बेटा दरअसल ना ये बात नहीं करने वाला कि ये ई डॉट डी आर होता है, क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं गिवन है मुझे क्वेश्चन में। So I will not be talking about E dot D R D R वगैरह, है ना। तो मुझे बताओ what is the work done from A to B? Work done from A to B is forty into ten to the power minus six और जो चार्ज लेके जा रहे हैं वो है वन माइक्रोकुलम, मतलब one into ten to the power minus six. इसको हम लिख सकते हैं V B minus V A, that is forty, है ना। तो अगर हम बोलें V B minus V A, इन दोनों पॉइंट्स के बीच का पोटेंशियल जो है वो है, डिफरेंस जो है वो है फोर्टी वोल्ट। आई होप ये वाला सवाल आपको क्लियर हो गया होगा। ठीक है, एक बार इस क्वेश्चन को ध्यान से सुनो, समझो और देखो मैंने इसे अटेम्प्ट कैसे मारा हुआ है। ठीक है, कुछ खास बात नहीं है। ठीक है भाई, चलें क्वेश्चन नंबर टू की तरफ चलते हैं। ये कह रहा है कि मेरे पास ना एक यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड है। One second, okay, a uniform electric field is present in positive x direction. एक यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड है जो पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में प्रेजेंट है। मतलब मैं बनाने को चाहूँ तो कुछ ऐसे बना सकता हूँ। ये है electric field which is five newton per coulomb, obviously positive direction में है तो I cap. Okay, if intensity of the field is five, okay, and the potential difference between V V B and V A. अच्छा, हमें दो पॉइंट्स दिए गए हैं ए और दूसरा पॉइंट है बी। इन दोनों पॉइंट्स के बीच में हमें पोटेंशियल डिफरेंस निकालना है। अच्छा, यहाँ मान लो वी ए है, यहाँ मान लो वी बी है पोटेंशियल। ए का कोऑर्डिनेट हमें दिया गया है ज़ीरो कमा टू और बी का कोऑर्डिनेट हमें दिया गया है फाइव कमा थ्री। मैं रैंडमली डायग्राम बना रहा हूँ, ज़रूरत नहीं है डायग्राम की, ठीक। हम एक्यूरेट नहीं बना रहे हैं कि फाइव कमा थ्री तो सर एक्स वाई प्लेन में आएगा, ठीक है, ऐसा कुछ नहीं, हम रैंडम डायग्राम बना रहे हैं समझाने के लिए बस, और कोई मकसद नहीं है, ठीक। मुझे बताओ what is the potential difference between B and A, V B minus V A, that means sir work done from A to B, बार बार ये डेफिनेशन बोल रहा हूँ मैं, डिवाइडेड बाय चार्ज क्यों, ठीक है, that is equal to sir minus integral E dot D R. यहाँ E dot D R use किया क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड गिवन है। तो मुझे बताइए V B minus V A that is given to me, ठीक है। देखो मुझे बताइए वर्क डन तो नहीं गिवन है ना, ई डॉट डी आर पे बात करते हैं। यहाँ एक्स कोऑर्डिनेट भी चेंज हो रहा है एंड वाई कोऑर्डिनेट भी बार बार चेंज हो रहा है, ठीक है। तो हम इलेक्ट्रिक फील्ड को ऐसे रिप्रेजेंट करेंगे, integration of E X D X from X one to X two, है ना, plus integration of E Y D Y from Y one to Y two. अगर जेड कोऑर्डिनेट भी गिवन होता तो मैं ई जेड डी जेड भी लिखता। अच्छा ठीक है, चलें आगे बढ़ते हैं। मुझे बताइए माइनस, अच्छा बताओ ई एक्स तो कांस्टेंट है तो ये बाहर आएगा, integral d x from x one to x two plus, देखो इस प्रॉब्लम में, इस वाले केस में ये जो इलेक्ट्रिक फील्ड गिवन है वो एक्स वाला है और वाई वाला इलेक्ट्रिक फील्ड इस प्रॉब्लम में ज़ीरो है, so I will be writing zero direct. तो V B minus V A is simply minus E X के बदले I will be writing five क्योंकि मुझे गिवन है फाइव, और इसकी इंटीग्रेशन आएगी x two minus x one, है ना, तो ये आ जाएगा minus five. What is the x two final x coordinate, five minus initial x coordinate zero, तो ये आ गया minus twenty five volt. This is the potential difference. अच्छा एक पॉइंट क्लियर करना चाहूँगा यहाँ पे, ठीक है, आप अभी इसको याद रख लो, आगे आने वाले क्लासेस में हम इसको समझेंगे। नहीं आगे आने वाले क्यों, हम तो अभी भी समझ सकते हैं इसको, ठीक है। मैं समझाता हूँ एक इंपॉर्टेंट सा पॉइंट, सुनो सुनो अभी निपटाते हैं एक इंपॉर्टेंट सा पॉइंट। अगर ये है इलेक्ट्रिक फील्ड, है ना, इस तरफ मान लो ऐसे इलेक्ट्रिक फील्ड है और हम जा रहे हैं पॉइंट ए से पॉइंट बी पे, यहाँ पोटेंशियल है वी ए, यहाँ पोटेंशियल है वी बी, है ना। मुझे बताओ what is the potential difference between B and A, that simply means work done from A to B, negative नहीं, work done from A to B divide by charge, जिसे हम लिख रहे हैं माइनस E dot D R करके, है ना। तो देखो V B minus V A, इस केस में V B minus V A क्या आ रहा है, minus E dot D R. मतलब दिमाग लगाओ, बी और ए को माइनस करके नेगेटिव क्वांटिटी आ रही है। V B minus V A एक नेगेटिव नंबर आ रहा है, वे सिंपली मीन्स कि V B is less than V A, है ना। वी बी कम है किससे, वी ए से। बी पर पोटेंशियल कम है, ए पे पोटेंशियल ज़्यादा है। तो आई से आप याद रखेंगे field is in the direction of falling potential, field is in the direction of falling potential, ये हमेशा याद रखना, ठीक। यानी जिधर पोटेंशियल कम हो रहा है ना, फील्ड हमेशा उसी डायरेक्शन में होता है। जैसे मैं समझाऊँ, मान लो मैं तुम्हें बता रहा हूँ, मेरे पास ये लाइन्स हैं, इस लाइन पे पोटेंशियल दस वोल्ट है, इस लाइन पे पोटेंशियल पाँच वोल्ट है, इस लाइन पे पोटेंशियल तीन वोल्ट है। अब देखो जैसे जैसे मैं आगे जाता हूँ पोटेंशियल तो घट रहा है, तो पक्का फील्ड इसी डायरेक्शन में है, है ना। जैसे दूसरी एग्जांपल समझो, यहाँ एक लाइन है, यहाँ दूसरा, यहाँ लाइन। इस पॉइंट पे पोटेंशियल पचास वोल्ट है, इस पॉइंट पे साठ है, इस पॉइंट पे तीस है, है ना। अब देखो पोटेंशियल किधर घट रहा है, पोटेंशियल तो सर इधर आने से घट रहा है, इधर की तरफ, ठीक। तो फील्ड इसी डायरेक्शन में है भाई, जिधर पोटेंशियल घटा उधर ही फील्ड है। Potential is in the direction of falling potential, है ना, field is in the direction of falling potential. बस ये डायलॉग तुम याद कर लो, ये बहुत ही काम की चीज़ है कि भाई फील्ड उधर ही होता है जिधर पोटेंशियल क्या हो जाता है, कम हो जाता है। जिस तरफ पोटेंशियल कम होता हुआ दिखे, जान लो कि फील्ड उसी डायरेक्शन में है। Okay, getting me hundred percent correct. चले आगे, वेरी गुड। चलो थर्ड, इसमें इलेक्ट्रिक फील्ड गिवन है। देखो क्वेश्चन क्या कह रहा है कि an electric field is expressed as, हमें एक इलेक्ट्रिक फील्ड का वैल्यू दिया गया है। देखो this is the electric field जो हमें गिवन है, and what is that, that is two times I cap, three times J cap. Okay, volt per metre, volt per metre दरअसल इलेक्ट्रिक फील्ड का यूनिट है, मैं अभी बताता हूँ इस आपको, है ना। एंड uh, यहाँ दिया गया है फाइंड द पोटेंशियल डिफरेंस, हमें पोटेंशियल डिफरेंस निकालना है ए और बी के बीच में, और ए और बी दोनों का पोजीशन वेक्टर मुझे गिवन है। ये देखो ए का पोजीशन वेक्टर, बी का पोजीशन वेक्टर, मुझे दोनों का पोजीशन वेक्टर गिवन है। अभी जो क्वेश्चन किया उसमें हमें कोऑर्डिनेट्स गिवन थे, इस वाले में हमें पोजीशन वेक्टर गिवन है, है ना। अरे डरो मत यार, इसको तुम कैसे लिख सकते हो, इस कोऑर्डिनेट को आई कैप मतलब वन, टू जे कैप मतलब टू, इसको तुम वन कमा टू लिख सकते हो, और इसको टू वन थ्री, है ना, टू वन थ्री लिख सकते हो। सही भाई, बिल्कुल सर। चले अगर मैं बताऊं तुम्हें what is V B minus V A, that is sir simply work done from A to B divided by charge, and that is sir minus E dot D R. बिल्कुल sir, E dot D R.
एंड आपने अभी अभी बोला सर कि अगर हमें दो एक्सीज में, जितने भी एक्सीज में इलेक्ट्रिक फील्ड गिवन है वो हम लिखेंगे E X D X, E Y D Y, E Z D Z, है ना भाई। तो इसको बंद कर दो, ठीक। अच्छा, उसके बाद एक सेकेंड, हाँ ठीक है। उसके बाद आप ये वैल्यूज़ पुट करो, V B minus V A is minus, देखो ई एक्स मतलब एक्स वाला कंपोनेंट जो इलेक्ट्रिक फील्ड का है, और देखो यहाँ एक्स वाला कंपोनेंट क्या है, टू है ना, तो टू डी एक्स। और एक्स कोऑर्डिनेट कैसे बदल रहा है, पहले वन था बाद में टू हो गया, वन टू टू, समझ आ रही है। ई वाई, वाई कंपोनेंट कितना है यहाँ, थ्री, थ्री डी वाई, पहले था टू बाद में हो गया वन, है ना, ठीक, प्लस वाई कोऑर्डिनेट ना, ओके। जी वाला कंपोनेंट, सर जी वाला कंपोनेंट तो है ही नहीं, तो ज़ीरो कर लो। तो V B minus V A is equal to minus that is two D X integration D X, तो वो आएगा ना two minus one plus three D Y की इंटीग्रेशन वन माइनस टू, है ना। तो V B minus V A is minus two, two minus one is one plus three, one minus two is minus one, okay, there is minus two minus three, okay. तो V B minus V A is equal to one volt. कहीं भाई गड़बड़ तो नहीं किया है? ना ना, गड़बड़ नहीं हुई है, सोच के देखो, गड़बड़ तो नहीं किया है कहीं, ऐसा लग तो नहीं रहा है गड़बड़ हुई है, ठीक, okay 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 okay, तो वन वोल्ट, ठीक है। V B minus V A is one volt, okay ठीक है। तो V B minus V A is one volt. अच्छा, हमसे पूछा है V A minus V B, okay, तो उल्टा कर लो, V A minus one B is equal to minus one volt, है ना। हाँ भाई, इस बात का ध्यान रखा करो कि पूछा क्या है और तुम निकाल क्या रहे हो, ठीक है, वरना घर पहुंच के एग्ज़ाम में याद आ जाएगा, अरे उसने तो बोला था V B minus V A, हमने निकाला V A minus V B. सही, बिल्कुल सर, ऐसा नहीं होगा, ठीक है, उम्मीद है कि नहीं करोगे। चलो नेक्स्ट वाला सवाल। Okay, this is a good question. ये कह रहा है कि find the potential difference between A and B. As always A का कोऑर्डिनेट गिवन है, बी का कोऑर्डिनेट गिवन है, तुम्हें ए और बी के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस निकालना है। अब इस वाले क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले, है ना, आपको एक छोटा सा कंसेप्ट पता होना चाहिए। अगर नहीं आपको पता है तो मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है, क्योंकि कुछ लोग हमारे साथ ऐसे भी होंगे जिन्हें नहीं पता होगा, ठीक है, तो हम उनको एक बार इसे ना इस कंसेप्ट के बारे में बता देते हैं before arriving on this question, है ना। एक प्यारा सा कंसेप्ट है, मैं बताता हूँ आपको। दरअसल ये मैथमेटिक्स का कॉन मैथमेटिक्स का कॉन्सेप्ट है एंड इस कंसेप्ट को हम लोग बोलते हैं परफेक्ट परफेक्ट डिफरेंशियल ये बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। Perfect differential in particular JEE वालों के लिए। देखो जेई वालों ने तो इसे पढ़ा होगा मैथमेटिक्स में, नहीं पढ़ा है तो कोई बात नहीं। परफेक्ट डिफरेंशियल, मान लो मेरे पास कोई फंक्शन है f is equal to two x y cube i cap three x square y square j cap. ये मान लो मेरे पास कोई फंक्शन है, this is some function, ठीक। इस फंक्शन का एक काम करो तुम लोग, तुम इसको पहले इंटीग्रेट करो विद रेस्पेक्ट टू एक्स। ज़रा सोचो, integrate with respect to x keeping y z constant. तुम वाई और जेड को कांस्टेंट मान लो, एक्स के रेस्पेक्ट में इसे इंटीग्रेट कर दो, है ना। मतलब एक्स के रेस्पेक्ट में, मतलब एक मिनट, एक्स के रेस्पेक्ट में मतलब आई कैप वाली डायरेक्शन में, ओके ओके एक मिनट एक मिनट, ऐसे समझते हैं। Integrate with respect to i cap only, यानी जो आई कैप के साथ वाला पार्ट है ना, अरे भाई ये वाला पार्ट जो आई कैप के साथ है उसको इंटीग्रेट करो, two x y cube d x. मैंने क्या बोला, विद रेस्पेक्ट टू एक्स है ना इंटीग्रेशन, वाई को बाहर निकालो, वाई क्यूब को, टू भी बाहर, बचेगा क्या, एक्स डी एक्स। ज़रा बताओ क्या बना, two y cube x square by two, two और two cancel, x square y cube. ठीक है सर, जब हमने with respect to x integration मारी ना तो ये आया। फिर मैं बोल रहा हूँ integrate, integrate term with j cap, जो टर्म जे कैप के साथ है उसको इंटीग्रेट करो, है ना। जैसे हमने अभी जो टर्म एक्स के साथ थी उसको इंटीग्रेट किया, आई के साथ थी विद रेस्पेक्ट टू एक्स, जो टर्म जे कैप के साथ है उसको इंटीग्रेट करेंगे विद रेस्पेक्ट टू वाई। तो इंटीग्रेट करो three x square y square d y, है ना। क्या बना, थ्री एक्स स्क्वायर तो कांस्टेंट है, वाई स्क्वायर डी वाई, ये क्या बनेगा, थ्री एक्स स्क्वायर, ये बनेगा वाई क्यूब बाई थ्री, और सॉल्व करो three three cancel, x square y cube. ठीक, तो सर जब हमने इंटीग्रेशन की ना विद रेस्पेक्ट टू, जब हमने आई कैप वाली टर्म को इंटीग्रेट किया विद रेस्पेक्ट टू एक्स तो ये आया। जब हमने जे कैप वाली टर्म को इंटीग्रेट किया विद रेस्पेक्ट टू वाई तो ये वाला आया। ठीक, फिर से सुनो, जब हमने आई कैप वाली टर्म को इंटीग्रेशन मारी, जब हमने आई कैप वाली टर्म को इंटीग्रेशन मारी विद रेस्पेक्ट टू एक्स तो हमारा ये वाला आंसर आया एक्स स्क्वायर वाई क्यूब। जब हमने वाई वाली आई जे कैप वाली टर्म को इंटीग्रेट किया विद रेस्पेक्ट टू वाई तो हमारा answer x square y cube आया, है ना। तो सर इन दोनों का आंसर सेम आया।
जब हमने with respect to x integrate किया आई कैप वाली टर्म को तो वही आंसर आया। जब हमने विद रेस्पेक्ट टू वाई किया इंटीग्रेट जे कैप वाली टर्म को तो हमें यही आंसर आया। बेटा तो हम इसे, इस चीज़ को कहते हैं परफेक्ट इंटीग्रल डिफरेंशियल। क्या कहते हैं? Perfect differential. देखो अगर यहाँ जेड वाली टर्म होती ना तो उसको भी करना था integrate term with k cap with respect to z only, है ना, ठीक। तो जब तुमने इंटीग्रेशन की आई कैप वाली टर्म की, जब तुमने इंटीग्रेशन की जे कैप वाली टर्म की, जब तुमने इंटीग्रेशन की जेड कैप वाली, के कैप वाली टर्म की, तीनों का आंसर सेम आया ना। इसे कहते हैं परफेक्ट डिफरेंशियल। क्या कहते हैं? Perfect differential. और देखो इसको सॉल्व करने का एक बहुत ही ज़बरदस्त तरीका है। अगर तुमसे कहा जाए ऐसे करो, एफ की इंटीग्रेशन करो विद रिस्पेक्ट टू आर, है ना, एफ का वैल्यू ज़रा लिखो two x y cube i cap plus three x square y square j cap dot d r, d r का value i cap d x, j cap d y, k cap d z, ठीक। तो तुम इसके बदले लिख सकते हो इंटीग्रेशन, क्या लिख सकते हो? Integration d, d of, d of जो भी तुम्हें यहाँ से आंसर मिला है, x cube y cube, d of x cube y cube. फिर देखो, फिर ये इंटीग्रेशन और ये डिफरेंशिएशन कैंसिल हो जाएगी, ये बनेगा x cube y cube, sorry x square y cube, है ना। लिमिट जो भी होगा वो डालने हैं, समझ ही बात। This concept is important for JEE people, NEET वाले इसको स्किप कर सकते हैं, there is no need, okay. NEET वाले people can skip it easily. अगर आप नीट पढ़ रहे हैं तो इस कंसेप्ट को स्किप कर दो, कोई ज़रूरत नहीं है। बट जेई वालों के लिए बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी कंसेप्ट है, ठीक है, आप लोग स्किप मत करना, ओके। चलिए अब इसी कंसेप्ट पे हमारा क्वेश्चन है। जेई वालों को तो समझ आ गया होगा, नीट वालों के लिए हल्का सा मुश्किल है, बट ठीक है, अगर आप एक अच्छी चीज़ पढ़ना चाहते हैं तो आपके लिए भी ये कंसेप्ट है, ठीक। But from examination point of view this concept, इस कंसेप्ट पे क्वेश्चन सिर्फ जेई वालों को आते हैं, तो ये क्वेश्चन जेई वालों के नाम है ना। अगर आप नीट से हैं तो फॉरवर्ड करिए, स्किप कर दीजिए, कोई मसला नहीं है, बट अगर आपका मन है तो कर लीजिए एक बार, ओके। चलें समझते हैं इस क्वेश्चन को करेंगे कैसे। सुनो हमसे क्या पूछा है, V B minus V A, A और बी के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस। ज़रा बोलो V B minus V A that is equal to work done from A to B upon charge Q that is equal to minus integration E dot D R.
ठीक, तो V B minus V A is equal to minus E का वैल्यू ज़रा पुट करो, हम पहला पार्ट कर रहे हैं भाई, ई का वैल्यू लेके आओ, Y I cap X J cap है ना, डी आर का value I cap D X J cap D Y K cap D Z. तो V B minus V A is equal to minus ये आ जाएगा Y D X plus X D Y, ठीक है, ओके। अब तुम इसको समझो, दरअसल मैं तुम्हें बोलना चाहता हूँ यहाँ, ये जो इलेक्ट्रिक फील्ड का वैल्यू गिवन है ना, ये, ये दरअसल एक परफेक्ट इंटीग्रल है। क्या है? Perfect differential. यकीन नहीं आता, टेस्ट करो, ये परफेक्ट डिफरेंशियल है। बताओ कैसे? जो y के साथ आई कैप के साथ टर्म है उसकी differentiation with respect to x, y आएगा बाहर इंटीग्रेशन ऑफ डी एक्स, तो ये बनेगा x इंटू वाई। जो टर्म जे कैप के साथ है उसकी integration with respect to y, x आएगा बाहर इंटीग्रेशन ऑफ वाई, क्या बना आंसर? एक्स वाई, सेम आया ना। तो ये क्या है बेसिकली एक परफेक्ट डिफरेंशियल। सो हमें इसका वैल्यू क्या लिखना चाहिए, ऐसे V B minus V A is equal to minus, ये पूरी जो है ना इसके बदले लिखेंगे integration D of X comma Y, है ना। और लिमिट क्या देंगे, देखो x coordinate zero, Y coordinate zero, x coordinate one, Y coordinate one, तो ज़ीरो कामा ज़ीरो से लिमिट वन कामा वन तक। ओहो हो, ये आ जाएगा V B minus V A is equal to, देखो differentiation and integration cancel, differentiation and integration cancel, ये बनेगा एक्स इंटू वाई, सामने माइनस, इसी का लिमिट ज़ीरो कामा ज़ीरो से वन कामा वन तक। V B minus V A is equal to minus, upper limit दो, एक्स का वैल्यू वन, वाई का value one, one into one, minus X का लिमिट ज़ीरो, ज़ीरो, वाई का वैल्यू ज़ीरो, तो ये बन जाएगा minus one volt, which implies हमें V B minus V A नहीं चाहिए, V A minus V B चाहिए, वो आ जाएगा वन वोल्ट। क्या ये बात समझ आई? हजम हुई? मुश्किल है? ठीक, तुम्हें दिन में तारे दिखने लगे हैं ना? हाँ मैं समझ रहा हूँ, ठीक। नीट वालों को तो दिखेंगे इसमें, बट ये नीट, नीट, नीट वालों के लिए ज़रूरी नहीं है, चाहो तो इसे स्किप कर सकते हो, ऐसी कोई फंक्शन आज तक नहीं आई है नीट में, ठीक है। ओके, प्रैक्टिस के लिए दूसरा वाला पार्ट ज़रा खुद से करो। V A minus V B is minus integral E dot D R, E का वैल्यू ले लो, Three x square y x cube j cap, अच्छा वो i cap dot d x का डी आर का value I d x j d y k d z, ठीक है सर। तो V A minus V B is equal to sir minus, देखो three x square y d x minus x cube d y, ठीक है। अगेन मैं कह रहा हूँ कि जो ये दूसरा इलेक्ट्रिक फील्ड का फंक्शन था ना, ये भी एक परफेक्ट डिफरेंशियल था। कैसे ये परफेक्ट डिफरेंशियल है, कैसे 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 सर, समझाओ समझाओ, समझाता हूँ भाई। ये परफेक्ट डिफरेंशियल, ओह सॉरी सॉरी, ये परफेक्ट डिफरेंशियल है, ये चीज़ परफेक्ट डिफरेंशियल है। कैसे, ज़रा इंटीग्रेट करो, जो x के साथ टर्म है, टेस्ट करें हम लोग, जो x के साथ टर्म है, आई कैप के साथ टर्म है थ्री एक्स स्क्वायर वाई, इसकी integration with respect to x, three y बाहर, integration of d x square है ना, ये बनेगा थ्री वाई, ये बनेगा एक्स क्यूब बाई थ्री, मतलब ये बन जाएगा सर एक्स क्यूब वाई, बिल्कुल सर एक्स क्यूब वाई, ठीक। अच्छा जो जे कैप के साथ टर्म है एक्स क्यूब, उसकी differentiation with respect to y है ना, तो क्या आ जाएगा ज़रा बताओ। ओके दूसरी टर्म हमारे पास है तो हम इसे करेंगे एक्स क्यूब बाहर integration of d y, x cube d y के इंटीग्रेशन वाई, सेम तो आया। सो सर आप इस डिफरेंशियल को लिख दो V B minus V A, इस इंटीग्रल को minus integration differentiation of this thing x cube y, ठीक है। और लिमिट क्या देंगे सर, देखो मूव कर रहे हैं ज़ीरो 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 से किस पॉइंट, वन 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 वाले पॉइंट पे, आप देख रहे हो ना क्वेश्चन में गिवन है, ये रहा zero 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 one one one, ठीक। तो हमारा answer sir differentiation integration cancel, तो ये बनेगा sir minus x cube y. तुम हैरान हो रहे हो है ना, तुमने ये वाली चीज़ इससे पहले नहीं की है, डिफ्रेंसिएशन ऐसे इंटीग्रेशन के साथ कैंसिल नहीं किया है, है ना। कोई बात नहीं, कभी-कभी नए कंसेप्ट सीखने पड़ते हैं। x का वैल्यू दो वन क्यूब इंटू वाई का वैल्यू वन माइनस एक्स का value zero cube into zero, तो आंसर क्या आया माइनस वन, यानी V B minus V A is minus one, so V A minus V B is equal to one volt. ठीक है भाई, ठीक, तुम्हारे प्राण पखेरु उड़ गए है ना, ठीक, सब कुछ चला गया है कि नहीं, है ना, इसी एक सवाल के साथ। अरे ये एडवांस का, ये, ये ऐसे वाले सवाल एडवांस के लिए बेस बनते हैं, है ना। तो जेई वालों हिम्मत मत हारो, चलो आगे चलो, अभी बहुत बाकी है, ठीक है। चले नेक्स्ट वाले सवाल पे, नीट वाले तो इससे बच गए। नेक्स्ट वाला सवाल ये है बढ़िया सा सवाल।
इसमें समझो क्या है, uniform electric field of magnitude hundred, एक यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड है जिसका मैग्नीट्यूड हंड्रेड है, is directed along the line this. ओहो, देखो अभी तक हमसे पता है क्वेश्चन क्या बोल रहा था, अभी तक बोल रहा था इलेक्ट्रिक फील्ड एक्स एक्सीज में है, वाई एक्सीज में है, in terms of I cap J cap दे रहा था, बट अभी नहीं, अभी बोल रहा है कि एक लाइन है, कुछ ऐसे है ये लाइन है ना, इस लाइन की इक्वेशन है y is equal to three plus x. इसी लाइन के अलोंग, इसी लाइन की डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक फील्ड है, मतलब डायरेक्ट नहीं बोला है किधर इलेक्ट्रिक फील्ड है, आई में है जे में है, ऐसा कुछ नहीं बोला है, बस बोला है इसी लाइन के अलोंग में इलेक्ट्रिक फील्ड है। ओके सर, अगर इसी के अलोंग में है इलेक्ट्रिक फील्ड तो तुम्हें बताना है ए और बी के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस। सर ये रही ये लाइन, इसका सर ये एंगल तुम मान लो थीटा है, बिल्कुल सर थीटा मतलब टेन थीटा मतलब स्लोप, बिल्कुल बेटा, और सर स्लोप होता है d y by d x, हो सही पकड़े हो। तो सर इसकी डिफ्रेंसिएशन करो with respect to x, three का तो आएगा जीरो, एक्स का आएगा वन, which implies sir ये फोर्टी फाइव डिग्री बना रहा है एंगल, टेन थीटा वन मतलब फोर्टी फाइव। ओ हो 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 सर फिर इसको स्प्लिट करो, इधर आएगा ई कॉस फोर्टी फाइव, इधर आएगा सर ई साइन फोर्टी फाइव, बिल्कुल बेटा ई कॉस फोर्टी फाइव का value sir E by root two और इसका वैल्यू भी sir E by root two. So sir हम इलेक्ट्रिक फील्ड को ऐसे लिख सकते हैं E by root two I cap plus E by root two J cap. अब देखो इलेक्ट्रिक फील्ड का मैग्नीट्यूड दे रखा है हंड्रेड, तो हम इसे लिख सकते हैं hundred by root two I cap plus hundred by root two J cap. ओ हो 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 हो, अरे फिर तो सर सवाल ख़त्म हो गया। Now sir V B minus V A होता है sir minus integral E dot D R. तो सर माइनस ई का वैल्यू देखो sir hundred by root two I cap, hundred by root two J cap, और सर डी आर तो आप जानते हो वो आएगा I cap D x J cap D Y K cap D Z. तो ये बनेगा sir V B minus V A minus integral sir ये बनेगा hundred by root two D x plus hundred by root two D Y, जिसे मैं अलग अलग करके लिख सकता हूँ minus hundred by root two integration d x minus hundred by root two integration d y. और सर एक्स का लिमिट देखो थ्री से वन जा रहा है, थ्री से वन, और वाई का लिमिट देखो सर वन से थ्री जा रहा है, वन से थ्री।
तो sir V B minus V A solve करेंगे सर, थ्री माइनस वन हम जानते हैं कैसे सॉल्व करना है, बस अब तकलीफ़ मत लो, हम जानते हैं, ठीक है। अरे यार कर लोगे ना ये सॉल्व। हम्म, ये ज़ीरो आता है, ओ हो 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 हो, कैसे सर ज़ीरो कैसे आएगा? अरे तुम लिमिट तो दो भाई, लिमिट दोगे तो ज़ीरो आएगा ना, तुम लिमिट तो दो। तो ये चीज़ ज़ीरो आ गई, ठीक है। तो जब ये ज़ीरो आ गई, देखो सेम ज़ीरो ही आ जाएगी, तो which means V A और वी बी बराबर है, यानी दोनों जगह पर पोटेंशियल क्या है, बराबर है। वी बी और वी ई बराबर है, यानी दोनों जगह पे पोटेंशियल सेम है, दोनों ही पॉइंट्स पर पोटेंशियल सेम है, ठीक, ओके, सही है, बिल्कुल सही है, ठीक है, ठीक है, ठीक है सर। ये टर्म देखो मुझे लगता भी है ये पॉजिटिव ज़ीरो आएगी, देखो कैसे वन से थ्री लिमिट जा रहा है ना पहले, मतलब three minus one limit will be two, तो ये पहली टर्म पॉजिटिव, वन से थ्री पहली term negative, one minus three तो माइनस टू ना, हम्म, पहली टर्म पॉजिटिव बन जाएगी इसकी वजह से और दूसरी टर्म नेगेटिव। यार आएगा कि मैं दिखा दूँ? अच्छा चल ठीक है, मैं दिखा देता हूँ, सुन लो सुन लो, मैं दिखाता हूँ सॉल्व करके। अरे सुनो सुनो भाई, सुनो सुनो, बताओ। वी बी, ओके एक मिनट एक minute, V B, V B minus V A that is equal to minus hundred by root two, इसकी क्या आएगी one minus three minus hundred by root two, three minus one, hundred by root two minus और ये minus two minus hundred by root two, ये प्लस टू, क्या बना ये two hundred by root two minus वो भी क्या बना टू हंड्रेड बाई, हाँ अब यकीन हुआ तुम लोग को, यकीन थोड़ी है। तो वी बी और वी ए क्या है बराबर, तो दोनों पॉइंट्स पे पोटेंशियल बराबर है, ठीक, दोनों ही जगह पे पोटेंशियल बराबर है, ठीक है। अच्छा यार एक बात बताओ, अगर दो जगह पे पोटेंशियल बराबर है तो what is the work done from A to B? Work done from A to B sir, work done per unit charge होता है potential difference V B minus V A, और V B minus V A तो सर ज़ीरो है, तो वर्क डन बी सर यहाँ ज़ीरो होगा, ठीक है। यानी अगर हम ए से बी तक लेके जाएंगे चार्ज को और ए और बी के बीच में कोई पोटेंशियल डिफरेंस ना हो तो वर्क डन कितनी होगी, ज़ीरो। ए से बी तक जा रहे हैं, अगर यहाँ दस वोल्ट पोटेंशियल है, यहाँ भी सपोज दस वोल्ट है, तो वर्क कितना होगा, ज़ीरो, ठीक है, क्योंकि आप उन दो पॉइंट्स के बीच में मूव कर रहे हो जिनके बीच में पोटेंशियल डिफरेंस है ही नहीं। ओके चले आगे, next question number six, what it said, find V A B. हमें ए और बी के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस निकालनी है।
जबकि हमें इलेक्ट्रिक फ़ील्ड भी गिवन है और पोजीशन वेक्टर्स भी गिवन है। इसका कोऑर्डिनेट क्या आएगा? वन माइनस टू वन, इसका क्या आएगा? टू वन माइनस वन, है ना? ठीक, तो मुझे लगता है ये सवाल आ जाएगा, है ना? ये मैं तुम्हें होमवर्क दूँ, होमवर्क। अरे जैसे ये वाला किया था, कहाँ गया, कहाँ कहाँ गया, कहाँ गया, हाँ ये वाला जैसे किया था, ये थर्ड वाला है ना, ये तो है, ये वापस इसमें भी पोजीशन वेक्टर्स था, ठीक है। तो ये वाला सवाल तुम्हें होमवर्क है, होमवर्क हॉस्टल वर्क जो तुम्हें समझना है समझो, जिधर बैठे उधर निपटाओ, ठीक है, इस क्वेश्चन को, ठीक। Okay great, isn't it interesting? बिल्कुल सर इंटरेस्टिंग तो है, आसान भी लग रहा है पोटेंशियल, ठीक है। चलो भाई सेवेंथ क्वेश्चन, बड़ा ही इंटरेस्टिंग सवाल, ग्राफ पे है। क्वेश्चन को देखो, सुनो, समझो क्या है। ओहो ये क्या हो गया, रुको, हूँ ये है भाई <clears throat> हमारा सवाल। यहाँ पे लिखा है कि x मीटर्स में है, ओके। ये कह रहा है if E x is zero, यानी electric field along x axis is zero, clear बात, एक्स एक्सिस में फील्ड नहीं है, ठीक है। वाई एक्सिस में भी फील्ड, अच्छा सॉरी एक्स एक्सिस में फील्ड है, नॉट ज़ीरो है ना, एक्स एक्सिस में फील्ड है, वाई एक्सिस में ज़ीरो और जेड एक्सिस में भी ज़ीरो, मतलब electric field exists only along x axis, Y और जेड कंपोनेंट नहीं है इलेक्ट्रिक फील्ड का, ठीक। If the potential is ten volt at the origin, अगर इस पॉइंट पे, इस पॉइंट पर पोटेंशियल 10 वोल्ट है ओरिजिन पे, then what will be the potential at x is equal to two meters. X is equal to meter मतलब यहाँ, यहाँ कितना पोटेंशियल होगा, यहाँ 10 वोल्ट है तो यहाँ कितना होगा, ओके। <clears throat> मतलब इसने हमें इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं दिया है, इलेक्ट्रिक फील्ड का ग्राफ दिया है डिस्टेंस के साथ, ठीक है सर। सर हमने जो अभी तक पढ़ा है वो ये है कि बी और ए के बीच का potential difference, that is sir work done from A to B divided by charge, और सर वही होता है minus integral E dot D R, बिल्कुल सर। तो सर यहाँ जो पोटेंशियल डिफरेंस आएगा ना V B minus V A, हाँ माइनस सर यहाँ इलेक्ट्रिक फील्ड सिर्फ एक्स एक्सिस में है, so I should write E x dot D R भी तो सिर्फ डी एक्स ही आएगा क्योंकि वाई एक्सिस और जेड एक्सिस में तो है ही नहीं, ओके। ओ हो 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 सर ये जो चीज़ है ना, आपको पता है ये क्या है, ये है sir integration Of y coordinate with respect to x, x coordinate sir y coordinate की integration with respect to x, तो सर ये ना, ये वाली चीज़ डिनोट करती है एरिया अंडर ग्राफ। ओ हो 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 सर, ये चीज़ एरिया अंडर ग्राफ डिनोट करती है। वाह, ठीक है सर, बहुत बढ़िया सर। तो मतलब सर ए और बी के बीच का पोटेंशियल ना इस ग्राफ के अंडर का एरिया होगा। हमें किन दो पॉइंट्स के बीच में निकालना है पोटेंशियल? इस और इस पॉइंट के बीच में। हाँ तो सर मुश्किल क्या है, ये वाला एरिया देख लो। ओ हो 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 हो, वाह, V B minus V A that is minus area कितना होगा, हाफ ऑफ बेस कितना है टू माइनस ज़ीरो, ठीक, और ऑल्टीट्यूड कितना है माइनस ट्वेंटी। हाँ ट्रायंगल का एरिया निकालना आता है ना, V B minus V A sir one by two minus two और ये ट्वेंटी, तो sir V B minus V A is equal to twenty volt. B ये वाला पॉइंट है, हाँ फाइनल पॉइंट, ए ये वाला पॉइंट है यानी इनिशियल पॉइंट। इनिशियल पॉइंट पे पोटेंशियल कितना है दस, दिया तो है twenty volt. Sir V B will be twenty plus दस यानी सर वी बी विल बी तीस वोल्ट। सही जवाब सर, बिल्कुल आसान सवाल, कुछ खास नहीं था इसमें, बस थोड़ा बहुत ट्विस्ट करा था इसने। सर हमें इलेक्ट्रिक फील्ड का वैल्यू डायरेक्ट नहीं बोला, इसने थोड़ा घुमा के इधर उधर ग्राफ दे दिया हमें। ओ हो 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 सर ठीक है, ये तो हम समझ गए, इसमें कोई शक वाली बात नहीं है सर, इसमें तो कोई भी डाउट वाली बात नहीं है हमें, ठीक है। अच्छा ग्राफ वाले एक दो सवाल और, ये वाला भी करेंगे। ओ ओ ओ ओ ओ, ये रहा ग्राफ, वाह ग्राफ वाला सवाल। Given below shows electric potential versus distance. ओहो, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल वर्सेस डिस्टेंस का graph, electric potential versus distance का ग्राफ। एक मिनट बेटा, ये वाला क्वेश्चन, ये वी और एक्स के बीच का ग्राफ है ना, एक सेकंड एक सेकंड।